Hello, good evening and welcome to my channel Knowledge Kettle. Welcome again to all of you. आज जो आप देख रहे हैं सुबह से लगातार सीरीज चलती जा रही है, पहले सर्कुलर SITTING ARRANGEMENT, उसके बाद हमने बात की थी बॉक्सेस और बिल्डिंग के ऊपर, और अब जो एपिसोड है वो आपको थंबनेल से पता चली गया होगा। अब जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो है मंथ और डेज बेस्ड। जी हाँ, मंथ और डेज बेस्ड का एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है। आपके प्री एग्जाम जो कि कल से स्टार्ट है उनमें एक क्वेश्चन ऐसा जरूर रहेगा। तो आज हम उन्हीं क्वेश्चन पर बात करेंगे। जिन्होंने सर्कुलर SITTING ARRANGEMENT और बॉक्सेस वाला नहीं देखा वो प्लीज प्लेलिस्ट में जाएं या फिर आप नीचे वीडियोस में जाएंगे, आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। ठीक है, रिसेंटली डले हुए हैं। ठीक, तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन आपके सामने नजर आ रहा होगा और पहला क्वेश्चन बेस्ड है किस पर? डेज पर। पहला क्वेश्चन बेस्ड है डेज पर। और क्या कहा एग्जामिनर ने, देखो कहता है सात कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, सात कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं कब से? कहता है वीक, सेम वीक पे, सेम वीक मतलब एक ही हफ्ते, एक ही हफ्ते के सात दिनों में सात कॉन्फ्रेंस हो रही है। सात लोग सात कॉन्फ्रेंस करने जाते हैं जिनके नाम है P Q R S T और यू और वी। और वो कॉन्फ्रेंस जो हो रही है वो हो रही है Monday and ending on Sunday. वो कहता है मंडे से स्टार्ट हो रही है और संडे को खत्म हो रही है। कभी भी आपके पास वीक का क्वेश्चन आए, डेज का क्वेश्चन आए, मंथ का क्वेश्चन आए, तो हमेशा याद रखना बेटा उन्हें ऑर्डर वाइज लगाया जाता है। जैसे इसने कहा मंडे से स्टार्ट हो रही है, तो भाई अगर मंडे से स्टार्ट हो रही है तो अगली कब होगी? ट्यूसडे। उसके अगली कब होगी? वेनसडे। फिर कब होगी? थर्सडे। फिर कब होगी? Friday, then Saturday and then Sunday. हमारे पास सात दिन होने चाहिए, हमारे पास सात दिन है और सात दिन में हमें सात लोगों को यहाँ सेट करना है जो अलग-अलग दिन कॉन्फ्रेंस करने जाएंगे। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि एग्जामिनर सात दिन दे लेकिन छह ही कॉन्फ्रेंस कराए, एक दिन को मिस करा दे कि भाई एक दिन छुट्टी है मान लो, तो जरूरी नहीं वो संडे ही होगा, है ना। ऐसा नहीं है, जिस दिन को बोलेगा उसी दिन को आपको मानना पड़ेगा। जरूरी नहीं कि हमेशा संडे ही क्या हो आपका वीक का जो है ऑफ डे हो। ठीक है, चलो तो ये मैं आपको बता रही हूँ फॉर्मेट ऐसे रखना है आपको। कभी भी डेज की बात हो तो स्टार्ट जहां से हुए हैं, मंडे टू संडे बोला है तो मंडे से आपको संडे की तरफ ले जाना है। अगर वो ट्यूसडे टू मंडे बोलता तो ट्यूसडे से स्टार्ट करके आपको मंडे पे ले जाना है। ठीक है, बाकी डिपेंड करता है एग्जामिनर ने क्या कंडीशन दी है। तो वो क्या बोल रहा है कि आपको सात लोगों को कॉन्फ्रेंस में भेजना है एक एक करके। ठीक है, अब वो बोलता है आपसे कि कॉन्फ्रेंस के लिए वो लोग अलग-अलग शहरों में जा रहे हैं, कॉन्फ्रेंस के लिए वो अलग-अलग शहरों पे विजिट करेंगे। आपको सेट तो करना है कि भाई कौन सा बंदा कब जा रहा है कॉन्फ्रेंस में, साथ ही साथ उनके गए हुए सिटी या शहर, जिस शहर में वो कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं उनके नाम भी बताने हैं। तो घबराइए नहीं, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ईजी है, प्री लेवल का क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन स्टार्ट, देखो पहली लाइन क्या बोल रही है, कहता है conference P will be held immediately after conference Dehradun. Dehradun conference के इमीडिएट यानी तुरंत बाद पी कॉन्फ्रेंस होती है। तो देहरादून के तुरंत बाद क्या होती है बेटा? देहरादून के तुरंत बाद होती है पी।
ठीक है, ये उसने बोला है। फिर उसने बोला है इमीडिएट बोला है, तो मैंने इसे ब्लॉक में कर दिया इस तरीके से, ठीक है, ताकि मुझे याद रहे कि इमीडिएट तुरंत, तुरंत, इमीडिएट का मतलब होता है तुरंत, ठीक है। उसके बाद क्या बोला उसने, कहता है आगे कि नासिक वाली जो कॉन्फ्रेंस है वो one of the days before S, S से किसी दिन पहले, one of the days before का मतलब कई बार बच्चे समझते हैं एक दिन पहले, नहीं, one of the days before का मतलब है एस से किसी दिन पहले। कौन सी होगी, नासिक वाली। तो नासिक वाली जो है वो एस से एक दिन एक किसी दिन पहले होगी, तो नासिक वाली एस किससे, एस से पहले होगी। लेकिन एक लाइन और बोलिए नीचे कि not immediately, immediate नहीं है, मतलब ऐसा मत समझना कि इमीडिएट है, इमीडिएट नहीं है, उसके लिए मना कर दिया उसने। तो एस से तो पहले होगी लेकिन वो इमीडिएट ऊपर नहीं होगी, ठीक है। तो भाई कम से कम एक का गैप होएगा तभी तो होगा ऐसा कि भाई नासिक वाला एस से ऊपर है लेकिन इमीडिएट नहीं है, तो भाई एक छोड़ के हो सकता है, दो छोड़ के हो सकता है, तीन छोड़ के हो सकता है, यानी इनके बीच में कुछ ना कुछ गैप होना जरूरी है, ठीक है, मिनिमम एक ले लेते हैं। फिर वो आगे बोलता है आपसे, कहता था conference which is held on Lucknow immediately after before R, Lucknow वाली जो कॉन्फ्रेंस है वो आर से तुरंत पहले होगी, तो लखनऊ वाली कॉन्फ्रेंस are से तुरंत पहले होगी, तो इससे भी लिख देते हैं कि लखनऊ की कॉन्फ्रेंस are से तुरंत पहले होगी। इमीडिएट बोला है तो इसलिए मैंने यहाँ पर बॉक्स बना दिया और ये मार्क इसलिए लगा रही हूँ ताकि मुझे ध्यान रहे कि इमीडिएट कौन सा है कौन सा नहीं। सबका अपना अपना तरीका होता है, आपका अपना होगा, ठीक है। Conference V will be held immediately after Jharkhand. V वाली जो कॉन्फ्रेंस है वो झारखंड के तुरंत बाद होती है, तो वी वाली कॉन्फ्रेंस झारखंड के बाद होती है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ कि वी वाली कॉन्फ्रेंस झारखंड वाले के तुरंत बाद होती है। ये भी क्या है, इमीडिएट है, ठीक है भाई। अभी तक किसी के बारे में फिक्स इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि मैं बैठा लूँ, ऐसा नहीं कि मैं किसी को भी बैठा लूँ, क्यों? क्योंकि भाई मैं बैठा नहीं सकती, क्योंकि इनकी तो पॉसिबिलिटीज़ बहुत सारी बनेगी और पॉसिबिलिटी बहुत सारी बनने का मतलब है खतरा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। फिर वो आपसे बोलता है only one conference held between Q and T. Q और टी के बीच में कितनी कॉन्फ्रेंस होती है बेटा, एक, एक कॉन्फ्रेंस होती है। अब क्यू पहले है या टी की पहले नहीं पता। आ, क्यू और पी जो है वो आगरा में कॉन्फ्रेंस नहीं करते, क्यू और पी आगरा में कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, तो ये लाइन लिख देते हैं क्यू और पी कहाँ कॉन्फ्रेंस नहीं करते बेटा, आगरा में कॉन्फ्रेंस नहीं करते, कहीं भी करा लो पर आगरा में नहीं जाएंगे कॉन्फ्रेंस करने। फिर कहता है एस की कॉन्फ्रेंस एक किसी दिन पहले होती है, किससे, देहरादून वाले से। अब one of the days before बोला है, किसकी, एस की, किससे, देहरादून से। देहरादून से किसी दिन पहले एस की कॉन्फ्रेंस होती है। इसका मतलब समझ पा रहे हो, इसका मतलब ये है कि एस जो होगा वो देहरादून से ऊपर होगा, ऊपर वाले किसी दिन में, और एस के ऊपर कौन है, नासिक वाला है, नासिक वाला है, और इनके बीच में मिनिमम कितने का गैप है, एक का। क्यों? क्योंकि एस के तुरंत ऊपर नासिक वाला नहीं है, ये इसका ध्यान रखना। तो जब देहरादून वाला पी के ऊपर है तुरंत ऊपर, और देहरादून वाला कह रहा है भाई मेरे ऊपर एस है, मेरे पहले मुझसे पहले एस कॉन्फ्रेंस करके निकल जाएगा, और एस कह रहा है मेरे ऊपर कहीं कौन है, नासिक, तो इसका मतलब देहरादून के ऊपर ये तीन होंगे मिनिमम।
बिल्कुल नासिक और एस तो होगा ही, उनके बीच में एक और होगा क्योंकि नासिक वाला एस के तुरंत ऊपर नहीं होता, तो एक का गैप तो आएगा ही, ठीक है, ये समझ रहे होंगे आप लोग ये वाली बात, ठीक है। फिर आपसे कहता है conference P is not held on Meerut. P जो कॉन्फ्रेंस है वो कहाँ नहीं होती बेटा, वो मेरठ में नहीं होती, ठीक है, मेरठ के लिए पी ने मना कर दिया। फिर वो बोलता है only two conference held between S and Dehradun. S और देहरादून वाले के बीच में केवल दो कॉन्फ्रेंस होती है। अब इसका मतलब, इसका मतलब एस देहरादून से तो पहले ही था, और वो कह रहा है एस और देहरादून वाले के बीच में दो कॉन्फ्रेंस होती है, तो यानी दो दिन का गैप भी होगा, अगर कॉन्फ्रेंस दो है तो दो दिन का गैप भी होगा, बिल्कुल होगा। फिर वो आपसे कहता है कि only sorry conference Q is not held after S, S के बाद कॉन्फ्रेंस क्यू नहीं होती। बेटा ध्यान रखना, एस के बाद कॉन्फ्रेंस क्यू नहीं होती का मतलब क्या है भाई, अगर एस के बाद क्यू कॉन्फ्रेंस नहीं करता तो इसका मतलब एस से पहले करता होगा, लेकिन इमीडिएट करता है कि नहीं ये तो पता ही नहीं, हो सकता है एस के तुरंत ऊपर करता हो, हो सकता है एस के एक छोड़ के ऊपर करता हो, हो सकता है एस के ऊपर नासिक वाला ही क्यू हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलो अब वो आगे क्या बोलता है आपसे, आगे वो आपसे बोल रहा है, लास्ट लाइन है इसकी कि only three conferences held between R and Nashik. R और नासिक वाले के बीच में केवल तीन कॉन्फ्रेंसेस होती हैं। अब आर और नासिक वाले के बीच में केवल कितनी कॉन्फ्रेंस बता रहा है, तीन कॉन्फ्रेंस बता रहा है। चलो भाई अब ये क्वेश्चन हो गया खत्म, ठीक है, हिंदी में क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे। अब समस्या क्या है कि मैम उठाएँ कहाँ से, आपने तो कहा था कि कोई हिंट देता है एग्जामिनर, हम सेट करते हैं, तो भाई हिंट उसने दी है, बहुत जबरदस्त हिंट है। देखो मैं ये नहीं उठाऊँगी, ये नहीं उठाऊँगी, ये नहीं उठाऊँगी, ये नहीं उठाऊँगी कि भाई ये इसके तुरंत नीचे या इसके, इसके बीच में इतने का गैप है या इतना, ये नहीं उठाऊँगी। क्यों? क्योंकि मेरे पास उससे बड़ा बॉम्ब है यहाँ पर। क्या है ये, ये क्या लिखा है, कह रहा नासिक, नासिक के नीचे एक सीट छोड़ देना मिनिमम, दो भी छोड़ सकते हो। फिर एस, एस और देहरादून में दो सीट छोड़ देना, लेकिन एस देहरादून से ऊपर होगा और देहरादून के नीचे कहीं पी होगा, एग्जैक्ट नीचे। तो आप खुद सोचो हमारे पास कितने दिन है, सात ही तो हैं, यानी सात दिन के हिसाब से नासिक वाला कभी नीचे तो आ नहीं सकता, यहाँ भी नहीं आ सकता, यहाँ भी नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि नासिक वाले को देखना है उसके नीचे कम से कम इतने लोग होने चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः दिन कम से कम होने चाहिए। वो तभी पॉसिबल है जब नासिक वाला सबसे पहले कॉन्फ्रेंस करने आएगा, है कि नहीं है। ये नासिक वाला, इसके बीच में एक का गैप, यहाँ कौन होगा, एस कॉन्फ्रेंस करने जाएगा, दो का गैप, यहाँ कौन होगा, देहरादून वाला कॉन्फ्रेंस करने जाएगा, और देहरादून के जस्ट नीचे कौन है, पी। यही तो मतलब हुआ। अगर मैं नासिक वाले को नीचे कर देती बेटा, अब कुछ बच्चे अभी भी यही सोच रहे हैं कि इनके बीच में एक का गैप क्यों किया, भाई एस वाले ने कहा था, नासिक वाले ने, कि मैं एस से ऊपर हूँ किसी दिन, लेकिन इमीडिएट ऊपर नहीं हूँ, तो इसका मतलब एक छोड़ के या दो छोड़ के होगा। मैं एक का ही गैप ले रही हूँ और एक का ही गैप देखने मुझे लग रहा है कि भाई इतने ही दिन है हमारे पास, उससे ज़्यादा ले नहीं सकते। दो का गैप लेती तो ये नासिक दो का गैप लेती तो ऐसे यहाँ दो का गैप लेती, फिर देहरादून यहाँ, तो फिर पी कहाँ जाता। इसका मतलब इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी बनी नहीं सकती, ठीक है।
नहीं बन सकती। अब वो क्या बोल रहा है, ये तो हमने सेट कर दिया। अब दूसरा वो होता है कि बच्चा कहता है कि मैम अब क्या करें, ये वाला तो सेट हो गया, चलो ठीक है, अब क्या करें, अब कौन सी लाइन उठाए। अब अगर नासिक बैठ गया बेटा तो नासिक के कनेक्शन किसके साथ है, आर के साथ। और क्या कनेक्शन है, आर और नासिक के बीच में तीन कॉन्फ्रेंस होने जरूरी है। अगर नासिक यहाँ है तो तीन कॉन्फ्रेंस ऊपर तो होंगे नहीं, गैप तो नीचे ही आएगा, ऊपर है ही नहीं जगह, तो एक दो तीन कॉन्फ्रेंस हो गए, तो यहाँ कौन होगा बेटा, आर. आर और नासिक के बीच में तीन का गैप। अब आर बैठ गया तो आर की हेल्प से कौन बैठेगा, आर ने कहा था कि मेरे जस्ट ऊपर कौन है, लखनऊ वाला, तो आर के जस्ट ऊपर यही तो है, तो ये कहाँ से है बेटा, लखनऊ से। ये कहाँ से सेमिनार करता है, लखनऊ से। नाम हमें अभी भी नहीं पता उसका, ठीक है। अब ये लखनऊ वाली लाइन हो गई, ये झारखंड वाली नहीं हुई, वी और झारखंड वाली नहीं, आर और नासिक वाली हो गई, और ये हो गई। सबसे इंपॉर्टेंट चीजें जो थी वो हो गई। चलो अब खुद सोचो, एस वाला कह रहा था कि मेरे ऊपर क्यों है, यही बोला था उसने, कहा था मेरे नीचे क्यों नहीं है, तो उसका मतलब उसके ऊपर कहीं क्यों है, ठीक है, बिल्डिंग नहीं है, डेज के हिसाब से बोला उसने। तो एस से पहले अगर क्यू कॉन्फ्रेंस करता है तो वो दो जगह है, एक यहाँ एक यहाँ। अब खुद दिमाग लगाओ, क्या क्यू यहाँ कॉन्फ्रेंस करेगा या यहाँ कॉन्फ्रेंस करेगा? क्यू यहाँ कॉन्फ्रेंस कर ही नहीं सकता। अगर बच्चे क्यू यहाँ कॉन्फ्रेंस करेगा तो समस्या ये होगी कि क्यू बैठ गया तो टी को सेट करना पड़ेगा। टी और क्यू में कितने का गैप होना चाहिए, एक। यहाँ क्यू होगा, ऊपर तो गैप ले नहीं सकता क्योंकि जगह ही नहीं है, तो एक का गैप यहाँ तो टी आ ही नहीं सकता, यहाँ टी आ ही नहीं सकता किसी भी हालत में, और ऊपर उसके पास कोई चांस नहीं है, तो इसलिए क्यू यहाँ ना आकर कहाँ आएगा बेटा, क्यू आएगा यहाँ। अगर क्यू यहाँ आ गया तो टी और क्यू में एक का गैप, तो ऊपर तो एक का गैप आ नहीं सकता, एक का गैप टी कहाँ आएगा यहाँ, यानी लखनऊ वाला कोई और व्यक्ति नहीं, वो कौन था, टी। अब ये सब सेट हो गए तो अब वी को भी टेंशन होगी। वी कह रहा था मैं झारखंड वाले के जस्ट नीचे हूं, वी यहाँ हो नहीं सकता, अगर वी यहाँ होता बेटा तो यहाँ झारखंड कैसे पॉसिबल ही नहीं है। तो वी को मैंने यहाँ बना दिया क्योंकि एक ही जगह बची है, यहाँ वी तो झारखंड कौन होगा आपका, आर जो होगा वो कहाँ से होगा, झारखंड से होगा। तो सब सेट हो गया। अब बचा एक आदमी, तो पी हो गया, क्यू हो गया, आर हो गया, एस हो गया, टी हो गया, तो यहाँ हो जाएगा यू, एक ही बंदा बचा हुआ था। अब बात करते हैं कि इन जगह में कौन आएगा, ये जो बची हुई जगह है, सिटी, इनकी सिटी, सिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली थी क्या, कि क्यू और पी ने बोला था हम आगरा से तो है नहीं, क्यू और पी ने दोनों ने मना कर दिया, तो बेटा क्यू ने भी आगरा जाने से मना कर दिया, पी ने भी आगरा जाने से मना कर दिया, तो कौन है जो आगरा जाएगा, बाकी सब चले गए, एस है जो कहाँ जाएगा, आगरा जाएगा, एस आगरा चला जाएगा। अब पी के एक और नखरे, पी ने एक और जगह जाने से मना कर दिया, पी कह रहा मैं मेरठ भी नहीं जाऊंगा, गंदा शहर है, है ना, तो पी मेरठ भी नहीं जाएगा। बताओ इतना भी बेकार नहीं है कि पी ने मना कर दिया, लेकिन पी अगर मेरठ नहीं जाएगा तो मेरठ किसको हम भेजेंगे, क्यू को भेजेंगे मेरठ। तो पी के लिए कौन सा जगह बचेगी, राजस्थान बची हुई है, राजस्थान बचेगी, तो ये हो गया पी के लिए जगह राजस्थान। और इस तरीके से हमारा क्वेश्चन और पजल जो है, जो भी आप इसे बोलोगे वो हो गई पूरी। समझ में आई बात, सभी को समझ में आ गई होगी, है ना। इजी होते हैं बेटा इस तरह के क्वेश्चन, अगर आप प्री में छोड़ के आ रहे हो तो आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन करने हैं क्योंकि सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है, बस यहाँ पर थोड़ा कॉमन सेंस लगाना था जो कि पॉसिबिलिटी भी नहीं बन रही, सब सेट हो रहा है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं बोर्ड पर, ये किसी स्टूडेंट की क्वेरी पर बेस्ड है। स्टूडेंट का नाम तो याद नहीं है, पर किसी की क्वेरी पर बेस्ड है। क्वेश्चन बहुत ही आसान है ये, पता नहीं क्यों पूछा उन्होंने। देखो क्या है, सात लोग हैं A B C D E F और जी, वो शॉपिंग करने जाते हैं अलग अलग दिन ऑफ the week, एक ही सप्ताह के अलग अलग दिनों में शॉपिंग करने जाते हैं और शॉपिंग करते हैं Monday to Sunday. Monday to Sunday का मतलब है मंडे सोमवार से लेकर रविवार तक। तो वही करेंगे हम जो अभी तक करते आए थे, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे। यानी कि आपको सात लोगों को शॉपिंग में भेजना है, ठीक है। सात लोगों को सात अलग अलग दिन शॉपिंग में भेजना है। चलो भाई भेजते हैं। उसके अलावा क्या है, उसके अलावा उन्होंने शॉपिंग मॉल्स के नाम भी दिए बेटा, मतलब भेजना तो है, जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में क्या था, गए पर कौन से शहर में गए वो भी था। अब इसमें क्या है, इसमें जाना तो है उनको जो भी नाम दे रखे हैं ए बी सी डी, लेकिन उनके शॉपिंग मॉल कौन से होंगे, कौन कौन से शॉपिंग मॉल में कौन कौन जाएगा, ये भी आपको बताना है। तो चलिए शॉपिंग मॉल के नाम दिए हैं कुछ, M G F, D L F, Metro, Phoenix और D, D B city, Matrix Square और सेलेक्ट सिटी वॉक, ठीक है। पर इसी क्रम में वो जरूरी नहीं, तो चलो सेट करते हैं। कहता है G goes to Phoenix but neither on Saturday nor on Friday. G Phoenix में जाता है, लेकिन वो कह रहा है कि ना तो मैं कब जाऊंगा, ना तो मैं जाऊंगा सैटरडे को और ना ही मैं जाऊंगा फ्राइडे को। तो सैटरडे को भी मना कर दिया उसने जाने के लिए और फ्राइडे को भी मना कर दिया, ठीक है। जाएगा यही फियोनिक्स में, लेकिन शनिवार और फ्राइडे यानी शुक्रवार को नहीं जाता, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, the one who goes to Metro for shopping goes on Wednesday. कह रहा है जो मेट्रो जाता है शॉपिंग करने वो बुधवार को जाता है, तो वेडनेसडे को कौन जाता है, जो भी जाता है पर मेट्रो जाता है। मतलब उसका शॉपिंग सेंटर तो हमें पता चल गया, लेकिन हमें नाम नहीं पता चला उसका, कोई दिक्कत नहीं। फिर आगे क्या बोलता है, कहता है F neither goes to DB city nor M G F but goes on Sunday. F Sunday को जाता है, एफ जो है वो संडे को जाता है, ये रहा संडे, लेकिन एफ कह रहा है ना तो मैं कहाँ जाता, डीबी मॉल में जाता, और ना ही मैं कहाँ जाता, एमजीएफ में जाता, डीबी सिटी में भी नहीं जाता और एमजीएफ में भी नहीं जाता, ठीक है भाई, मना कर दिया उसने जाने के लिए, बस जाता मैं संडे को हूँ। फिर कहता B goes on Monday, B कह रहा है मैं किस दिन जाता हूँ, मंडे को जाता हूँ, तो लो मंडे आ गया। फिर कहता है A goes on Tuesday for shopping in DLF, A जो है वो ट्यूसडे को जाता है, ये रहा ए, और वो शॉपिंग के लिए जाता है कहाँ, डीएलएफ, डीएलएफ जाता है। तो यानी फिक्स ऐसा लग रहा है सब कुछ दे रखा है सामने, कुछ दिमाग ही नहीं लगाना, ठीक है। चलो उसके बाद क्या बोलते हैं, the one who shop in Metro Square goes before F. Metro Square वाला एफ से पहले जाता है, लेकिन उसने इमीडिएट तो नहीं बोला। कुछ लोग यहाँ मैट्री एफ बैठा देते हैं, नहीं, उसने बोला एफ से पहले जाता है, तो वो यहाँ भी जा सकता है, वो यहाँ भी जा, यहाँ तो नहीं जा सकता क्योंकि ये वाला मेट्रो जा रहा है, ये वाला डीएलएफ जा रहा है, यहाँ नहीं जा सकता, वो यहाँ जा सकता है, यहाँ जा सकता है, यहाँ जा सकता है। कौन, मैट्री स्क्वायर वाला, उसने एफ से पहले जाने की बात बोली, तो एफ से पहले वो यहाँ जा सकता था, हर जगह जा सकता था, लेकिन यहाँ तो मॉल में पहले ही चले गए लोग, तो बी ये, ये और ये बंदा जा सकता है कहाँ, मैट्री एस में, मैट्री स्क्वायर में, ठीक है। फिर क्या बोलता है, मैट्री स्क्वायर नहीं मंत्री स्क्वायर जो भी है वो, ठीक है। फिर कहता है neither C not D goes on Wednesday. Wednesday को सी भी नहीं जाता और डी भी नहीं जाता शायद, है ना, सी और डी दोनों में से कोई भी वेडनेसडे को नहीं जाता, नाम इनके हटा दिए वहां से। कह रहा जो मैट्री स्क्वायर जाता है did not goes on Friday and Monday, Friday और मंडे को नहीं जाता, मंडे को भी नहीं जाता मैंट्री, मैंट्री स्क्वायर वाला, तो मैंट्री स्क्वायर वाला ये इतने जगह जा रहा था तो मंडे को भी नहीं जाता तो हटा दिया। कह रहा फ्राइडे को भी नहीं जाता वो, फ्राइडे को यानी इस दिन, इस दिन भी नहीं जाता, तो अब यहाँ इन दोनों जगह आ सकता है कौन, मैंट्री स्क्वायर वाला, ठीक है। फिर क्या बोलता है, D does not shop on Mantri Square but shop after the one who shop MGF. तो डी जो है वो मैंट्री स्क्वायर शॉपिंग करने नहीं जाता, डी जो है वो मैंट्री स्क्वायर, शॉर्टकट में लिख रही हूँ, एम एस धोनी मत समझ लेना, ठीक है। मैंट्री स्क्वायर शॉप करने नहीं आता जाता, लेकिन वो कह रहा है कि मैं जाऊंगा कब, आफ्टर एमजीएफ, जब एमजीएफ वाला शॉपिंग करके आ जाएगा उसके बाद ही जाऊंगा, ठीक है। इमीडिएट इमीडिएट जैसा कुछ बोला नहीं उसने, एमजीएफ के बाद जाऊंगा, ठीक है भाई। अब यहाँ शायद वो स्टूडेंट जिसने ये क्वेश्चन पूछा है वो भी यहीं फंसे हो कि भाई मैम अब क्या करें, काफ़ी चीज़ें खाली हैं, क्या करें। तो बेटा हर चीज़ तो एग्जामिनर भी नहीं देगा। चलो जी को सेट करते हैं, जी के बारे में इंफॉर्मेशन है जी और उसका हमें शॉपिंग मॉल भी पता है, तो जी यहाँ तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ कौन है बी, यहाँ आएगा नहीं क्योंकि यहाँ कौन है ए, यहाँ आएगा नहीं क्योंकि यहाँ उसका शॉपिंग मॉल मैच नहीं करेगा। अगर जी यहाँ भी गया तो उसका शॉपिंग मॉल कौन है, फियोनिक्स, वो नहीं आएगा। जी ने फिर बोला यहाँ, यहाँ एफ आ गया, वो यहाँ नहीं आएगा, तो बची तीन जगह, उन तीन में से भी दो के लिए तो जी ने मना कर दिया, कह रहा ना फ्राइडे ना सैटरडे, तो फिर बची एक ही जगह कौन सी, थर्सडे। तो जी आ जाएगा कहाँ, यहाँ फियोनिक्स में जाता है और यहाँ आ जाएगा, ठीक है। मानते हो ये बात, चलो ये बात मानते हो तो अब इस इंफॉर्मेशन की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, हम चाहें तो इसे रब कर सकते हैं, तो रब कर देते हैं ऐसे करके, ठीक है। अब मैंट्री स्क्वायर वाले की बात आती है, मैंट्री स्क्वायर वाला एफ से पहले था, तो यहाँ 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 उसकी पॉसिबिलिटी थी, जो कि उसने कह दिया मंडे को मैं जाऊंगा नहीं, फ्राइडे को मैं जाऊंगा नहीं, यहाँ बेचारा जा सकता था लेकिन यहाँ तो फियोनिक्स चला गया, तो फिर अब किस कहाँ बची जगह, यही तो बची मैंट्री स्क्वायर के लिए एफ के ऊपर एक ही जगह बची। ये क्यों नहीं बची बेटा, क्योंकि उसने फ्राइडे को जाने के लिए मना कर दिया था इसने, ठीक है। ये क्यों नहीं बची, क्योंकि उसने मंडे को ही जाने के लिए मना कर दिया था, बी को कोई दिक्कत नहीं थी पर उसने ही जाने के लिए मना कर दिया, तो क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर कौन होगा, मैंट्री स्क्वायर, ठीक है, मैंट्री स्क्वायर होगा, ठीक है। चलो ये मॉल का पता चल गया। अब बात करते हैं मैंट्री स्क्वायर वाला डी नहीं है लेकिन डी एम जी एफ के बाद ही होगा, ठीक है। तो डी यहाँ आ सकता है क्या, बिल्कुल आ सकता है। अगर डी यहाँ आ गया तो यहाँ एम जी एफ करना पड़ेगा, लेकिन डी ने तो यहाँ आने के लिए मना कर रखा है, डी कह रहा मैं यहाँ हूँ ही नहीं, तो डी फिर यहाँ या यहाँ, इन दोनों में से कहीं आ सकता है। अब डी इन दोनों में से कहीं आ सकता है, लेकिन डी ने तो एम एस मैंट्री स्क्वायर जाने से मना कर दिया, तो यहाँ तो आ नहीं सकता, तो कहाँ आएगा डी, तो एक ही जगह बची भाई डी के लिए ये वाली। और डी से पहले कौन, एम जी एफ होगा, तो यहाँ नहीं है एम जी एफ, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो कहाँ होगा एम जी एफ, यही होगा और कहीं हो ही नहीं सकता।
यहाँ सी ने जाने से भी मना किया था, तो सी ने जाने से मना किया था, तो सी को एम ये मेंट्री स्क्वायर में भेज देते हैं। यहाँ कौन बंदा आएगा जो बचा हुआ है, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई बचा होगा शायद, यहाँ ई आ जाएगा, ठीक है, जो भी बचा होगा देख लेना। अब बात करते हैं इन दोनों की। यहाँ डी भी नहीं आ सकता, एम जी एफ तो वैसे भी ऊपर आ गया, डी भी नहीं आ सकता तो डी बी मॉल या डी बी सिटी मॉल यहाँ आएगा, तो बचे हुए में जो मॉल बचा हुआ है वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब जो भी बचा हुआ है देख लेना, जो बचा हुआ होगा वो यहाँ आ जाएगा। बचे हुए का नाम आप देख लो क्वेश्चन से कि कौन सा है बचा हुआ, वैसे मैं भी देख लेती हूँ। मेट्रो, मेट्रो, मेट्रो हो गया था, सिटी वॉक है शायद, है ना, सेलेक्ट सिटी वॉक है, सिटी वॉक, तो यहाँ पर सिटी वॉक हो जाएगा। समझ में आई बात? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बहुत ही इजी। यही आते हैं प्री में, और आते क्या हैं, यही आते हैं बस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप बोर्ड पर देख रहे होंगे, ये ना बड़ा ट्रेंड है आजकल, बड़ा ट्रेंड है ऐसा कि कुछ महीनों की बात करेगा। अभी हम डेज की बात कर रहे थे तो दिन को हमेशा उसी क्रम में रखते हैं जैसे वो बोल रहा है। अगर वो मंडे टू संडे बोल रहा है तो वैसे रखेंगे, अगर वो ट्यूसडे टू मंडे बोल रहा है तो फिर Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday ऐसे रखेंगे, ठीक है। तो वो जहां से स्टार्ट करने के लिए बोला आपको वहीं से स्टार्ट करके वहीं पे एंड करना है जहां पे वो बोले। अब अगला क्वेश्चन जो है वो मंथ बेस्ड है। महीने की बात हो, दिन की बात हो, तारीख की बात हो या फिर डेज, किसी की भी बात हो, क्रम आपको रखना जरूरी है। तो अब कई बार बच्चे पूछते हैं कि मैं मंथ वाले क्वेश्चन में पहले कौन सा मंथ रखें, तो भैया एक ही साल के मंथ की बात करता है तो पहले वही मंथ रखो जो है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन में यही बोला है, क्या बोला है, आठ लोग हैं J K L M N O P Q, और वो लोग अपने बर्थडे मनाते हैं डिफरेंट डिफरेंट महीनों में, और जो एक ही साल के ऑफ the year, एक ईयर के, तो जनवरी, अप्रैल, मई और जुलाई, इनमें वो अपने बर्थडे मनाते हैं। तो भाई एक ही क्रम में दिया हुआ है और क्रम में नहीं भी दिया होता तो आप क्रम में करते हैं। जनवरी पहले आएगा, उसके बाद अगले के बर्थडे का पड़ता है अप्रैल, उसके बाद अगले का बर्थडे पड़ता है मई, और उसके बाद अगले का बर्थडे पड़ता है कब, जुलाई में, ठीक है। चलो अब ठीक है, लेकिन ये तो चार ही महीने हुए, लेकिन बंदे कितने हमारे पास, आठ। हो सकता है एक आदमी एक ही दिन में दो दो लोग पैदा हो रहे हो, बिल्कुल। लेकिन आगे मैंने पढ़ा तो वो कहता है कि ऑल the नहीं, not more than two person have their birthday in the same month. एक ही महीने में दो लोगों से ज्यादा के बर्थडे नहीं होंगे, यानी दो हो सकते हैं, लेकिन वो ये नहीं कह रहा दो ही हैं, ठीक है, लेकिन वो कह रहा है दो से ज्यादा के बर्थडे नहीं होंगे। और all the birthdays are either on fourteen and twenty third of the month. हर कोई जन्मदिन या तो चौदह तारीख को, उस महीने की चौदह को, या फिर तेईस को पड़ेगा। तो भाई हर महीने की चौदह और तेईस, चौदह और तेईस को बर्थडे हैं, तो भाई जनवरी की पहले कौन सी आएगी चौदह, फिर जनवरी की कौन सी आएगी तेईस, फिर अप्रैल की कौन सी आएगी चौदह, फिर अप्रैल की तेईस, फिर मई की चौदह, मई की तेईस, जुलाई की चौदह और जुलाई की तेईस। यही तो होगा, यही तो होगा, है ना, बिल्कुल। आठ लोगों को अगर पैदा करना है और हर महीने में दो से ज़्यादा लोग पैदा नहीं हो सकते, तो मैंने दो मान लिए, और उसमें भी उसने कंडीशन क्या रख दी कि भाई चौदह और तेईस को होते हैं, ठीक है, तो चौदह और तेईस को हम इन्हें पैदा करवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं।
अब बात आती है कई बार ना महीनों के नाम ना लेकर वो महीनों के दिन की बात करता है, वो महीना जिसमें इकतीस दिन है ऐसा ऐसा, तो ये पता होना चाहिए, चाहे वो पूछे चाहे ना पूछे, पर पता होना चाहिए। अगर पूछ ले तो बहुत बढ़िया है। जनवरी इकतीस का, अप्रैल तीस का, मई इकतीस का और जुलाई भी इकतीस का, ये पता होगा शायद आपको कैलेंडर के हिसाब से, ठीक है। चलो चौदह को पहले क्यों रखा मैम, तेईस को बाद में क्यों रखा, पहले तेईस क्यों नहीं रखा फिर चौदह क्यों नहीं रखा? तो बेटा जब भी महीना शुरू होता है तो पहले चौदह ही आएगी फिर तेईस आएगी, पहले तेईस आके फिर चौदह तो नहीं आएगी ना, पहले क्या आएगी फोर्टीन आएगी, उसके बाद क्या आएगी ट्वेंटी थ्री आएगी। चलो तो मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर सेट कर दिया, मैंने फॉर्मेट सेट कर दिया इसका, ठीक है। अब वो जैसा जैसा बोलेगा बस वैसा वैसा करना है, बाकी कुछ नहीं। तो क्या कह रहा है, no two persons have the birthday on the same day of the same month. एक ही महीने की एक ही तारीख को किन्हीं भी दो लोगों का जन्मदिन नहीं होगा, यानी एक आदमी एक तारीख को एक महीने की अपना जन्मदिन मना रहा है, ठीक है। तो ठीक है, आठ लोग हैं, आठ लोगों को सेट करना है। क्या कहता है, शुरुआत कैसे होती है, कहता है O does not have birthday in May. O ने तो कह दिया भाई मैं मई में बर्थडे मनाता ही नहीं, तो ओ ने मई में बर्थडे मनाने के लिए मना कर दिया, यानी चौदह और तेईस दोनों में से किसी भी नहीं, तारीख नहीं बताई उसने, बोला मई में मैं मनाऊंगा ही नहीं, मई वाला महीना मुझे बेकार लगता है। चलो ठीक है, यानी आप चौदह मई को और तेईस मई को बर्थडे नहीं मनाने वाले। हाँ बिल्कुल यही कहने का मतलब है। N was not born in July. N जो है वो कह रहा है मैं जुलाई में पैदा ही नहीं होता। एन जुलाई में पैदा होने के लिए ही मना कर रहा है। कौन? एन। एन ने बोला मैं जुलाई में पैदा नहीं होता, not born बोला है ना, एन वॉज not born, ठीक है। अब कहता है Q's birthday is immediately after K. Q का बर्थडे के के इमीडिएट आफ्टर है। इमीडिएट का मतलब है तुरंत, तुरंत बाद में। क्यू का बर्थडे के के तुरंत बाद है, यानी तुरंत बाद पड़ेगा भाई। अब ऐसा नहीं कि तेईस के बाद सीधा चौदह अप्रैल पड़ गई, तेईस के बाद चौबीस अप्रैल पड़ी, चौबीस जनवरी पड़ी होगी तेईस जनवरी के बाद। लेकिन भाई एक बात बताओ, बर्थडे की डेट हमें देखनी है ना, हमें तो ये देखना है कि भाई इसके बाद सीधा बर्थडे इसका पड़ा, ठीक है, ऐसा। तो वो कह रहा है के के बाद क्यू का बर्थडे पड़ा, पर ये नहीं कि इसको उठा के रख दिया। हो सकता है के का चौदह जनवरी को पड़ा हो और क्यू का तेईस जनवरी को, हो सकता है के का तेईस जनवरी को पड़ा हो और क्यू का आपका चौदह अप्रैल को, तो हम नहीं बता सकते, पर इतना पता है कि क्यू का बर्थडे के के तुरंत बाद बनाना जाए, बनाया जाएगा, ठीक है। आगे क्या बोलता है, आगे वो आपसे बोलता है कि N celebrate his birthday before K. कह रहा है एन कह रहा है मैं आप के से पहले अपना बर्थडे मनाऊंगा, के से पहले। अगर वो के से पहले बर्थडे बनाएगा तो वो क्यू से पहले भी बना, पहले ही बनाएगा, क्योंकि क्यू तो खुद के के बाद बनाता है, के के तुरंत बाद। और एन कह रहा है मैं के से पहले बर्थडे बनाऊंगा, लेकिन वो ये तो नहीं बता रहा कि इमीडिएट पहले बनाऊंगा या दो दिन पहले बनाऊंगा या जो तीन चार बर्थडे पड़ते हैं उससे पहले बनाऊंगा, कुछ नहीं बताया उसने, ठीक है। लेकिन एन के से पहले ही बनाएगा। फिर वो कहता है आपसे the number of person who have their birthdays between P and Q is equal to the birthday between K and M. Very important line. P और क्यू के बीच में जितने लोग बर्थडे मनाएंगे, जितने भी लोग मनाएंगे, एक पाँच छः कितने मनाए, उतने ही लोग किसके, के और एम के बीच में बर्थडे मनाते हैं। ये एक का गैप नहीं दे रखा मैंने, मैं कह रही हूँ कि इनके बीच में जितने का गैप होगा उतने भी इनके बीच में भी बर्थडे मनाएंगे, ठीक है भाई। लेकिन किसी का पता तो चले तभी तो सेट करेंगे, पता तो किसी का है ही नहीं।
आगे बढ़ते हैं, कहता है M was born in July. कह रहा है एम जो है वो जुलाई में पैदा होता है। ये है उठाने वाली लाइन। एम अगर जुलाई में पैदा होता है बेटा तो उसको दो तरीके से पैदा होना पड़ेगा, मतलब पॉसिबिलिटी दो है। अगर वो जुलाई में पैदा होता है तो या तो वो चौदह जुलाई को पैदा हो रहा होगा या तो वो तेईस जुलाई को पैदा हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि एम ने बोला तो यही है कि मैं जुलाई में पैदा होता हूं, पर उसने डेट किसी को नहीं बताई, तो पॉसिबिलिटी दो हो सकती है। या तो एम चौदह जुलाई को पैदा हो जाए तो भी जुलाई में पैदा हो रहा है, तारीख अलग हो सकती है लेकिन महीना तो वही है। या तो वो तेईस मई को पैदा हो जाए, अगर वो तेईस मई को पैदा होता है तो भी जुलाई का ही महीना लिया है हमने, लेकिन क्या है तारीख अलग हो गई। चलो ठीक है, दो पॉसिबिलिटी बन सकती है। अब वो आगे बोल रहा है आपसे the birthday of both N and K are in the same month. N और के का जन्मदिन एक ही महीने में पड़ता है। किसका? एन का और के का बर्थडे एक ही महीने में पड़ता है। अगर दो लोग हैं उनका एक ही महीने में बर्थडे पड़ता है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है इसका चौदह को पड़ेगा और इसका तेईस को, है कि नहीं है इसका मतलब? क्यों है इसका मतलब ऐसा? क्योंकि बेटा एक ही महीने में अगर पड़ेगा तो, और पहले एन का पड़ रहा है फिर के का पड़ रहा है, तो भैया वो महीने में जब भी शुरू होगा, भाई या तो जनवरी शुरू होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता कि एन का यहाँ पड़ जाए के का यहाँ, अगर एन का यहाँ पड़ गया के का यहाँ पड़ गया तो एन तो जनवरी में पैदा हुआ और के अप्रैल में, लेकिन वो तो कह रहा है इनका महीना भी सेम है, तो एन और के ऐसे होंगे, एन एन के जस्ट नीचे के, और के ने अभी अभी क्या बोला कि मेरे जस्ट नीचे कौन है, मेरे जस्ट नीचे कौन है, क्यू। ऐसा किसने बोला? के ने। तो भाई ठीक है, इसके जस्ट नीचे ही है और ये तो इसके महीने में पैदा हो रहा, तो चौदह तेईस, तो फिर से चौदह आएगी, आएगी कि नहीं आएगी? चौदह तेईस चौदह चौदह, फिर वही चौदह तेईस चौदह तेईस चौदह तेईस, ऐसे ही चल रहा है। तो चौदह तेईस इसके जस्ट बाद जो पैदा होता है क्यों होता है, तो वो चौदह को ही पैदा होगा, महीना चाहे कोई भी हो। इनको एक ही महीने में पैदा कराना है, फिर वो चाहे जनवरी हो चाहे अप्रैल हो चाहे जो भी हो, ठीक है। ये वाली लाइन समझ गए तो बहुत कुछ समझ जाओगे, ठीक है। आगे क्या बोला? आगे वो आपसे बोलता है there are three birthdays between O and L. O और एल के बीच में तीन जन्मदिन मनाए जाते हैं। ओ और एल के बीच में कितने जन्मदिन मनाए जाते हैं बेटा? तीन, ठीक है। ऐसा क्यों रखा मैंने? क्योंकि मुझे पता नहीं कि ओ पहले जन्मदिन मनाता है या एल पहले जन्मदिन मनाता है, ठीक है। और लास्ट लाइन उसने बोली P was not born on even date. P जो है वो इवन डेट में पैदा नहीं होता। इवन डेट का मतलब है चौदह तारीख, किसी भी महीने की चौदह तारीख को पी को पैदा नहीं कराना, यानी पी पैदा होगा तेईस तारीख को, इवन डेट के लिए मना कर रहा है, कह रहा सम संख्या वाले तारीख को तो पैदा ही नहीं होने वाला। मैंने कहा ठीक है, तुम तेईस को पैदा हो जाना फिर, ठीक है, देखते हैं। अब क्वेश्चन उठता है कि मैम उठाएं कहाँ से? अब आपने ये तो बोल दिया भाई इतनी इन्फॉर्मेशन है, कहाँ से आपको उठाएं, हिंदी में भी क्वेश्चन डिस्प्ले हो रहा है। तो भाई अब सिंपल सी बात है, आप एम को बैठा चुके हो, एम से किसी का रिलेशन है, एम से के का रिलेशन है, कि एम और के के बीच में जितने लोग हैं उतने पी और क्यू के बीच में। लेकिन समस्या तो ये है ना कि के बैठा नहीं, कि कहाँ बैठा है पता ही नहीं है। लेकिन अब के को बैठाने के लिए मुझे सेट करना होगा इन दोनों को, क्योंकि इन्हीं तीनों के बारे में इंफॉर्मेशन है कि इनको उठा के कहीं सेट करना है, बस यही तो पता है। तो बेटा एन और के को सेट करते हैं। एन और के का महीना सेम है, ये ध्यान रखना।
तो मान लो, मान लो कि एन यहाँ है, के यहाँ है, क्योंकि बाकी तो मुझे कुछ पता नहीं और मैं अभी ये वाली कंडीशन ले रही हूँ बस। अब देखो अगर एन यहाँ है, के यहाँ है, तो बेटा क्यू यहाँ, यहाँ होगा, चौदह तेईस चौदह दोनों एक ही महीने में हो गए और क्यू के के जस्ट बाद क्यू पैदा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद अगर मैं ऐसा कर देती तो के और एम में कितने का गैप होता, के और एम में कितने का गैप है, एक दो तीन चार, कितने का गैप है, चार का। तो पी और क्यू में भी कितने का गैप होता, चार का। क्यू यहाँ बैठ चुका है, चार का गैप करो, एक दो तीन चार, यहाँ कौन होता, पी। यही तो मतलब हुआ। अगर भाई हम एन को यहाँ बैठा रहे हैं, के को यहाँ बैठा रहे हैं, क्योंकि एन और के एक ही महीने में पैदा होते हैं और मैंने जनवरी में पैदा करा दिए, जुलाई में तो कभी नहीं हो सकते क्योंकि जुलाई में एन पैदा होने के लिए मना कर रहा, और एन जिस महीने में नहीं होगा उस महीने में के भी नहीं हो सकता क्योंकि एन और के का महीना सेम है। नीचे भी आऊंगी मैं, चिंता मत करो। एन और के, के के जस्ट बाद क्यू, और के और एम में कितने का गैप था, एक दो तीन चार। तो उसने कहा था जितना गैप इनमें है उतने ही गैप पी और क्यू में होना चाहिए। तो अगर क्यू यहाँ है तो एक दो तीन चार, तो पी यहाँ आएगा, ऊपर आ नहीं सकता। लेकिन बेटा इन सब चीजों में किसका नुकसान हो रहा है, ओ और एल का। क्यों? ओ और एल तो बोल रहे हैं हमारे बीच में तीन जन्मदिन मनाए जाते हैं, कैसे मनाओगे आप, तीन का गैप कैसे लाओगे, कहाँ? ओ और एल तो यहीं बैठ सकते हैं इन तीन जगह, और यहाँ कहीं बैठेंगे तो उनके बीच में चार का गैप, तीन का गैप आ ही नहीं सकता, मतलब ही नहीं बनता। इसका मतलब आपने एन और के को गलत महीने में पैदा करवा दिया, इसका मतलब जनवरी तो उनका महीना हो ही नहीं सकता। किसका बेटा, के और एन का। तो मैंने कहा ठीक है भैया अप्रैल में पैदा करा दो एन को और फिर के को और फिर उसके नीचे क्यू। मैंने कहा ठीक है पैदा करा देते हैं। उसके बाद क्या दिक्कत है, मैंने यहाँ पैदा करा दिया तो के और एम में कितने का गैप है, के और एम में कितने का गैप है, दो का। के और एम के बीच में दो का गैप है। अगर के और एम के बीच में दो का गैप है तो पी और क्यू के बीच में कितने का गैप होगा, अगर के और एम के बीच में दो का गैप है तो पी और क्यू के बीच में भी दो का गैप होगा। ये क्यू है, एक दो, या तो पी यहाँ बैठा दो, क्यू यहाँ है, एक दो, या तो पी यहाँ बैठा दो। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो पी ऊपर बैठाओ या तो पी नीचे बैठाओ, ठीक है। लेकिन बेटा अगर आपने क्यू यहाँ बैठाया है और आप ये सोचो दो का गैप के बाद ऊपर दो के गैप के बाद पी को यहाँ बैठा देंगे, तो फिर से आप किसका नुकसान कर रहे हो, ओ और एल का। ओ और एल चीख चीख के कह रहे हैं भैया हम आपसे बात कर रहे हैं कि भैया हमें ऐसी जगह रखना है कि जहां हमारे बीच में तीन का गैप आ जाए। तो यहाँ देखें तो यहाँ तो चार का गैप आ जाएगा अगर मैं यहाँ भी बैठूं, ओ एल यहाँ भी बैठे, ठीक है, और बाकी कहीं ऑप्शन नहीं है। अगर ओ एल यहाँ भी बैठा तो तीन के गैप के बाद फिर जगह नहीं है। तो कह रहा आपने बहुत गलत चल दिया, आपने ऐसे बैठाना नहीं था। तो मैंने कहा ठीक है, मैंने पी को गलत बैठा दिया, चलो ऐसा भी तो हो सकता है कि पी और क्यू में जब दो का गैप है, क्योंकि के और एम में दो का गैप है, पी और क्यू में दो का गैप है, तो पी नीचे भी तो आ सकता है, एक दो, ये पी आ गया, हाँ ऐसा हो सकता है। और एल को तीन का गैप चाहिए, तो बेटा तीन का गैप तभी आ सकता है जब ऐसा हो, ये, ये ओ और एल में कितने का गैप, एक दो तीन, उसके अलावा कहीं गैप ही नहीं है।
बैठा दिया, लेकिन ओ कह रहा है मैं तो मई में पैदा ही नहीं हुआ, तो ओ मई में पैदा नहीं हुआ तो एल को कर देते हैं। अगर एल मई में पैदा हो गया तो ओ यहाँ पैदा होगा, क्योंकि उनके बीच में कितने का गैप है बेटा, उनके बीच में है आपका टोटल तीन का गैप, एक दो तीन, तीन का गैप आपका है और ओ और एल के बीच में, ठीक है, ये सेट हो गया। बचा कौन बंदा, एक बंदा बचा है जिसे आप ऊपर बनाओगे, तो वो कौन है, पी क्यू आर एस के कौन होगा, जो भी होगा वो उसे आप ऊपर बैठा दोगे, मे बी वो आर हो या जो भी होगा, जो भी दिया होगा क्वेश्चन में देख लेना। अब बात करते हैं कि पी ने कहा था कि मैं तेईस तारीख को पैदा होता हूँ, चौदह को नहीं होऊँगा, तो पी पैदा हो गया, ठीक है, और कंडीशन हमारी क्या हो रही है, पूरी की पूरी सेटिस्फाइड हो रही है, तो जो बचा हुआ बंदा है वो सबसे ऊपर पैदा हो जाएगा इसके हिसाब से, और बचा हुआ बंदा जे है, देख लिया मैंने, जे है, ठीक है, ये रहा। अब बात होती है कि मैम इसको क्यों नहीं चेक किया आपने, इसको चेक करने में क्या दिक्कत है, बिल्कुल करूंगी मैं इसे चेक, हो सकता है इधर और लग रही हो, हो सकता है दो कंडीशन बन रही हो। अगर एम यहाँ पैदा हो रहा है, ठीक है, मुझे तो इन्हीं से मतलब है, एन यहाँ, के यहाँ, क्यू यहाँ, क्यों, क्योंकि ये दोनों एक ही महीने में पैदा होते हैं, मैंने मान लिया वो महीना जनवरी है, मान लिया। अगर एन और क्यू यहाँ पैदा होते हैं, क्यू यहाँ पैदा होता है, तो फिर से आप किसके लिए दिक्कत कर रहे हो, ओ और एल के लिए। वो कह रहे हैं हमारे बीच में तीन का गैप, तो कहाँ से आएगा तीन का गैप, इधर बैठ नहीं सकते, इधर बैठ नहीं सकते, इधर बैठेंगे तो भी उनके बीच में दो का गैप होगा, तो मैंने कहा ये तो हो नहीं सकता, यानी जनवरी में तो एन और के पैदा ही नहीं हो सकते, ठीक है। फरवरी में वो अप्रैल में पैदा करा दें एन और के और क्यू, तीन का गैप यहीं आ सकता है, इसके अलावा कहीं और गैप आ ही नहीं सकता, कॉमन सेंस की बात है। और यहाँ ओ नहीं आ सकता, एल ओ, तीन का गैप आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब आपने देखा कि के और एम में कितना का गैप है, के और एम में एक दो तीन, एक दो तीन का गैप है, के और एम में तीन का गैप के और एम में है, तो पी और क्यू में भी तीन का गैप होगा, क्यू यहाँ है एक दो तीन, पी नीचे तो आ नहीं सकता, एक दो तीन, पी यहाँ जरूर आ सकता है। लेकिन बेटा ये बन जाता, यहाँ जे आ जाता, बन जाता, कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन अगर पी ने क्या नहीं बोला होता कि मैं चौदह तारीख यानी इवन डेट को पैदा नहीं होऊंगा, और आपने किस दिन पैदा करा दिया, इवन डेट को, इसलिए ये वाली कंडीशन गलत हो गई, इसलिए आपकी कंडीशन कौन सी सही आएगी, ये वाली, और इसमें कोई आइदर और नहीं लगने वाली। समझ में आई बात, ठीक है। चलिए ऐसा ही क्वेश्चन और देते हैं आपको, और पॉज करके आप करिएगा उसे। सेम वैसा ही क्वेश्चन है बेटा, कोई चेंज नहीं है, कोई भी चेंज नहीं है, ठीक है। तो देखो क्या है, इस बार बस तारीखें चेंज हैं और शायद महीने चेंज हैं। कह रहा है जनवरी, अप्रैल, मई और सितंबर, चार महीने हैं, वही आठ दोस्त हैं और वो क्या कर रहे हैं, मूवी देखने जा रहे हैं। अच्छा, इस बार पिक्चर देखने जा रहे हैं और हर महीने की सात और इक्कीस तारीख को। फॉर्मेट आपको समझ में आ गया होगा, बिना कहे बनाना शुरू कर दो। जनवरी, जनवरी के बाद अप्रैल, अप्रैल के बाद मई और मई के बाद सितंबर, ठीक है। तो जनवरी की सात तारीख और फिर इक्कीस तारीख, फिर जनवरी की सात तारीख, अप्रैल की सात तारीख, इक्कीस तारीख, सात तारीख, इक्कीस तारीख और सितंबर की सात तारीख और इक्कीस तारीख, ठीक है। तो हमें यहाँ एडजस्ट करना है, सबको सेट करना है यहाँ पर एक एक करके। अच्छा, अब जैसे जैसे वो बोल रहा है बस वैसे वैसे करते जाएंगे, ठीक है, वही इंफॉर्मेशन बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है। तो अब वो क्या कह रहा है, पहली लाइन, पहली लाइन देख लेते हैं, आप पॉज करके वीडियो को बनाएंगे इसको, ठीक है, जल्दी जल्दी से। पहली लाइन बोलता है आपको no two person can watch a movie on the same day, ठीक है, एक दिन में दो लोग नहीं देख सकते। N watch movie in the September, N September में मूवी देखता है, तो या तो एन सात सितंबर को देखता होगा या तो एन इक्कीस सितंबर को देखता होगा, तो ये फिक्स हो गए। पिछले वाले उसमें एन एम फिक्स था, इसमें एन हो गया, तो या तो एन सात सितंबर को देख रहा है या तो इक्कीस सितंबर को, उसके बाद ऑप्शन नहीं है उसके अलावा। फिर वो क्या कह रहा है, R L watch movie on the same month, R और एल का जो महीना है वो सेम है, सेम मंथ है, ठीक है। पीछे क्वेश्चन में जो था वो दो लोगों का था, ठीक है, एन और आर का शायद, और इसमें किसका है, आर और एल का, ठीक है। फिर कहता है there are three movies watch between O और एम, ओ और एम के बीच में तीन मूवीज देखी जाती हैं, वहां ओ और एल था, यहाँ ओ एम है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर वो आपसे क्या बोलता है, कहता है कि R does not watch movie in September, September में आर मूवी देखने नहीं जाता, ठीक है भाई, आर सितंबर में मूवी देखने नहीं जाएगा। आगे बोलता है Q watches movie immediately after L, Q L के, क्यू एल के बाद, क्यू इमीडिएटली आफ्टर एल के देखता है, क्यू एल के तुरंत बाद इमीडिएट आफ्टर मूवी देखने जाता है, ठीक है। फिर वो बोलता है आपसे कि P, the number of person watch movie between P and Q is same between L and N. P और क्यू के बीच में, पी और क्यू के बीच में जितनी मूवीज देखी जाती हैं उतनी ही मूवीज एल और एन के बीच में भी देखी जाती हैं। पीछे भी ऐसे ही एक डाटा दिया हुआ था। O does not watch movie on May, O मई में मूवी नहीं देखता, ओ को मई में बैन है कि आप मूवी देखने नहीं आओगे मई में। फिर कहता है R watch movie before L, R L से पहले मूवी देखने जाता है, आर एल से पहले मूवी देखने जाता है। और सुनो, आर और एल का महीना सेम था, तो इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि आर पहले जाएगा और एल बाद में, और उसके तुरंत बाद तो क्यू है ही, ठीक है। पीछे भी ऐसे ही था, आर और एल का महीना सेम है बेटा, सेम मंथ है, तो भाई पहला सात तारीख को जाएगा, दूसरा इक्कीस को जाएगा, और उसके जस्ट बाद अगर क्यू जाता है तो फिर से सात तारीख को जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा, इनका महीना सेम है और वो कोई सा भी हो, ठीक है। और उसके तुरंत बाद, एल के तुरंत बाद क्यू जाता है, इसलिए अगर सेम महीना है और एल आर से एल आर एल से पहले जा रहा है तो सात तारीख को हो जाएगा, इक्कीस को हो जाएगा, ठीक है। अब बात आती है लास्ट जो बोला है उसने, लास्ट क्या बोला है, कहता है K does not watch movie immediately before N, K N के तुरंत पहले मूवी नहीं देखता, एन के तुरंत पहले मूवी नहीं देखता, ठीक है, इमीडिएटली नहीं देखता, बस ये लाइन थोड़ी चेंज है बस। अब देखो के एन के तुरंत पहले नहीं देखता, तो भाई हमारे पास दो कंडीशन है, या तो एन यहाँ जाएगा या तो एन, एन नहीं बोला है कि सितंबर में मूवी देखने जाता है, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं क्या सेट करें, भाई इससे ज्यादा बेहतरीन कोई चीज है ही नहीं सेट करने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं जनवरी का महीने से। आर यहाँ, एल यहाँ, क्यू यहाँ, किसके लिए समस्या हो जाएगी, ओ और एम के लिए। क्यों इनके बीच में कितने का गैप है, तीन का, तो तीन का गैप तो बैठा सकते हैं ना, यहाँ भी तो बैठा सकते हैं, नहीं बैठा सकते? ओ और एम को अगर हम यहाँ बैठा दें तो तीन का गैप तो वैसे भी आ जाएगा, आ सकता है बिल्कुल, इसके अलावा नहीं आएगा, लेकिन बस यहाँ आ सकता है। लेकिन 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 एक चीज का ध्यान रखना, बैठा तो मैंने दिया, अब यहाँ उसने बोला था कि एल और एन के बीच में जितने का गैप है, एल और एन के बीच में, एल यहाँ था आपका और एन यहाँ था, कितने का गैप है, एक दो तीन चार, चार का गैप है, एक दो तीन चार। आप इसे नहीं भी बैठाते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। तो मैं बिना बैठाए भी दिखा देती हूँ एक बार आप लोगों को। अगर मान लो ओ और एम आपको नहीं पता चल रहा है कि कैसे तीन का गैप लेंगे, तो एल और एन के बीच में कितने का गैप है, एक दो तीन चार, चार का गैप, तो पी और क्यू में भी चार का गैप होगा, ये क्यू है, चार का गैप, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर पी आना चाहिए। अब क्यू और एल के रास्ते बंद हो जाएंगे, समस्या वही है, क्यू और एम के, उनके बीच में तीन का गैप आना चाहिए, कैसे आ जाएगा, कहीं आ ही नहीं सकता। इसलिए आपने जो महीने में बैठाए हैं, कौन आपके आर एल, ये आपने महीना गलत चुन लिया, जनवरी के महीने में उन्हें पैदा करना बेकार है। मैंने कहा ठीक है उन्हें अप्रैल में कर लेते हैं, आर एल तो यहाँ क्यू, और तो एल और एन के बीच में कितने का गैप, एल और एन के बीच में दो का गैप, तो पी और क्यू में भी कितने का गैप, दो का गैप, तो पी क्यू यहाँ है तो एक दो, या तो आप पी को यहाँ बैठा दो या तो एक दो पी को यहाँ बैठा दो। अगर आप पी को यहाँ बैठाते हो तो फिर से ओ और एम का नुकसान है, चार का गैप हो सकता है उनके बीच में, ऐसे कि एक यहाँ एक यहाँ, तीन का तो हो ही नहीं सकता, कहीं भी बैठा लो। इसलिए पी को यहाँ ना बैठा के, पी और क्यू में अगर दो का गैप है, क्योंकि एल और एन में भी दो का गैप है, तो क्यू को यहाँ बैठा के आप पी को कहाँ बैठाओगे बेटा, दो का गैप, एक दो, यहाँ पी जरूर बैठ सकता है नीचे, ठीक है। अब ओ और एम के लिए भी सही है, ओ और एम इधर आ जाएंगे और ओ नीचे नहीं आ सकता, तो यहाँ एम आ जाएगा, यहाँ ओ आ जाएगा, तीन का गैप हो गया। बचा एक व्यक्ति वो यहाँ आ जाएगा, जो भी बचा होगा आपका, ठीक है, एन एल के, के बचा है शायद, है ना, तो के यहाँ आ जाएगा। तो कंडीशन सेटिस्फाइड, बिल्कुल सेटिस्फाइड। इस वाली डायग्राम में क्या दिक्कत है फिर देख लेते हैं, हो सकता है ये बन रहा हो। भाई आर एल और क्यू अगर ये दोनों एक ही महीने में है और ये महीना जनवरी का होता तो एल और एन के बीच में एक दो तीन चार पाँच का गैप, तो फिर पी और क्यू में पाँच का गैप, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। ये क्यू है एक दो तीन चार पाँच, कहाँ लाओगे, नहीं ला सकते, इसलिए गैप ही पॉसिबल नहीं है, तो फिर ये गलत हो जाएगा। अब आर और एल को यहाँ पैदा करा देते हैं, आर एल तो फिर यहाँ क्यू। अब उसने क्या बोला, उसने बोला कि भाई एल और एन के बीच में कितने का गैप है, एक दो तीन, तो पी और क्यू में भी तीन का गैप होगा। क्यू यहाँ है बेटा एक दो तीन, नीचे तो आ नहीं सकता, एक दो तीन, यहाँ पी जरूर आ सकता है। और एम और एन के लिए भी दिक्कत नहीं है, एम और एन और ओ के लिए यहाँ ओ बैठा दो, यहाँ एम बैठा दो, तीन का गैप भी हो जाएगा। तो यहाँ कौन आएगा, के। तो बच्चा कह रहा है बन तो रहा है, फिर क्या दिक्कत है। लेकिन बेटा एक लाइन देखो उसने क्या बोली थी जबरदस्त, एन के एन के एन के तुरंत ऊपर नहीं आएगा, मना किया था, और यहाँ पर के एन के तुरंत ऊपर आ रहा है, इसलिए ये कंडीशन नहीं बन सकती, और, और नीचे करोगे तो फिर तो बन ही नहीं सकती। तो इसलिए आपका फाइनल आंसर होगा ये वाला, K O R L Q M N P, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, तो ये बहुत सिंपल से क्वेश्चन है जो हमने आज डिस्कस किए, ये उनके लिए हैं जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं, जिनको नहीं पता कि भाई कैसे स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
तो अगले एपिसोड में मिलेंगे आप लोगों से और ढेर सारे क्वेश्चंस जो लाइन के हैं या पैरेलल लाइन के हैं उन पर क्वेश्चंस पर बात करेंगे, एयर्स बेस्ड क्वेश्चंस पर बात करेंगे, ठीक है। आ, तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए। मैं कंचन कुकरेती, आपकी रीजनिंग फैकल्टी, आपको अगला एपिसोड में मिलूंगी।